आज केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पटना के दौरे पर हैं। वो पटना के श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में पार्टी के कार्यक्रम में शामिल होंगे। इस कार्यक्रम का आयोजन बिहार bjp की तरफ से किया जाएगा और इसका नाम जन जागरण सभा रखा गया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाया है। इस कार्यक्रम का आयोजन उसी के आधार पर दरअसल किया गया है। इस कार्यक्रम में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ कई वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहेंगे। तो बड़ी खबर इस वक्त की, राजनाथ सिंह केंद्रीय रक्षा मंत्री आज बिहार के दौरे पर होंगे। जन जागरण मंच का, जन जागरण सभा का आयोजन किया गया है। खास तौर पर धारा 370 जो आर्टिकल 35 ए 370 हटाया गया कश्मीर के बाद से, उसके बारे में जागृत किया जाएगा लोगों को। यह जागरण सभा के जरिए, इस मंच के जरिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह दरअसल बताएंगे कि किस तरीके से कठोर फैसले भी हमारी सरकार ने लिए हैं। वक्त आने पर बड़े-बड़े फैसले लेने से सरकार नहीं चूकती है और अगले ही साल बिहार में चुनाव भी हैं और उससे पहले अब चुनावों से पहले की पटकथा तैयार की जाएगी। हालांकि बहुत सी बातें कई बार सामने आती रहती हैं कि बहुत से ऐसे विवाद भी हैं जेडीयू के साथ जिनसे बात कभी बिगड़ती है कभी सुधरती है, लेकिन फिलहाल कोशिशें ये जारी हैं कि जेडीयू के साथ ही गठबंधन के साथ bjp आगे बढ़ेगी चुनावों में। और उससे पहले आज पटना के दौरे पर रहेंगे राजनाथ सिंह। अभी हाल ही में तेजस का उन्होंने ट्रायल लिया था और कुछ मिनटों तक हवा में वो रहे थे और उसके बाद उन्होंने कहा था कि तेजस वाकई अब इसका निर्यात भी किया जा सकता है, बहुत से देशों से ये डिमांड भी आ रही है। और आज बिहार के दौरे पर हैं राजनाथ सिंह, तो पटना के दौरे पर रहेंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। और यहां आर्टिकल 370 35 से हटाए जाने के बाद क्या स्थितियां बनी है और किस तरीके से यह बड़ा फैसला लिया है, और यह भी ये कहेंगे कि जो भी उनके मैनिफेस्टो में था, जो भी जो भी संकल्प पत्र में था, एक एक कर सभी मुद्दों को सरकार सामने रखना चाहती है। और यकीनन।